सब्सक्राइब करें हमारे पीके टेक्निकल है चैनल को और बेल के आइकन को दबाएं हमारी टेक्निकल वीडियो सबसे पहले दिखाऊंगा और उसको प्ले करके भी दिखाऊंगा सब्सक्राइब करें और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप से प्रिक्वेश्ट रहेगी कि अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीजी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छी लगए तो लाइक एंड़ करना ना है और एक जो है वो हेलो जीओ के नाम से तो मैं गूगल एसिस्टेंस का जो फीचर है इसको एनेवल करता हूं और इसको एनेवल करने के बाद मैं एक एप ओपन करके देखूंगा तो मैं प्रेस करता हूं अपने माइक वाले बटन को और एनेवल करके देखता हूं ओपेन जियो टीवी इसने जियो टीवी दो प्रॉपरेडली खोर लिया है और मैं इसको सेटिंग्स को ओपेन करके देखता हूँ देखी ये कैमरा फोकस नहीं किये पा रहा है बट मैं आपको दिखाने की कोसिस करता हूँ इसने जियो टीवी को तो ओपेन कर लिया है अब मैं सेटिंग्स को ओपेन करने की कोसित करता हूँ ओपेन सेटिंग्स जहां इसने सेटिंग्स को भी प्रॉपरली ओपन कर लिया है अब मैं चलता हूँ अपने हेलो जियो की तरफ और देखता हूँ वो कितना प्रॉपरली वर्क कर पाता है इस फोन के साथ में ओपन जियो टीवी जियां यह बहुत ही टाइम ले रहा है प्रॉसेस करने में और इन देन में तो गूगल एसिस्टेंस ने एंची यो टीवी फिर भी इसने जियो टीवी को खोल दिया है और इसने ओपन कर दिया प्रॉपरली हलाकि इसने उतना फास्ट नहीं किया जितना जियो गूगल एसिस्टेंस ने किया था पर हैलो जियो भी एक अच्छा फीचर था बट आपको गूगल एसिस्टेंस भी इसमें मिल गया है और थोड़े दिनौं के अपडेट के बाद सायद आपको दो थीन और अपडेट मिल सकते हैं जैसे की वाट्स अप का वाट्स अप का तो सायद आपको न्यू एंग कईने जनवरी के अंदर ही मिल जाएगा और आगे जैसे फीचर और इसमें आते हैं नए included होते हैं YouTube का भी होगा तो मैं आपको वीडियो दे दूँगा और हमारे चैनल पे ethical hacking टथिछ उन्वॉक्षंग रिव्यूव सी सारी वीडियो आती रहती हैं तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो कैसी लगी आपको हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा अच्छे लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा नहीं अच्छे लगी हो तो डिसलाइक कर दीजिएगा और मैं आपको इस वीडियो के इंड में यही बताना चाहू कि जियो फोन में होट्सपॉट एनेवल करने का कोई फीचर नहीं है यह आपको स्रिफ बेफकुफ बनाया जा रहा है और अगर आपको जियो फोन में होट्सपॉट चलाना होगा तो अगर जियो अपने फोन में सिस्टम अपडेट देता है तब ही आप इसको एनेवल कर पाए झाल